नमस्कार, Excel 2013 की वीडियो सीरीज में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में सीखेंगे कन्वर्ट फंक्शन। कन्वर्ट फंक्शन क्या करता है? It converts a number from one measurement system to another, यानी एक मेजरमेंट सिस्टम से दूसरे मेजरमेंट सिस्टम में उस नंबर को कन्वर्ट करता है। ठीक है, यानी एक यूनिट से दूसरी यूनिट में कन्वर्ट करने के लिए कन्वर्ट फंक्शन का यूज होता है Excel में। ठीक है, तो इसको कैसे यूज करते हो देख लीजिए। तो सबसे पहले हम लिखेंगे कन्वर्ट, उसके बाद नंबर, जो नंबर आपको कन्वर्ट करना है, जैसे मुझे करना है कि ए चेक करना है कि एक ईयर में कितने दिन होते हैं, तो वन। फिर आपको, आपको चेक क्या करना है कि एक ईयर में कितने दिन होते हैं, यानी एक ईयर से आपको चेक करना है, तो किस किस यूनिट से आपको कन्वर्ट करना है वो आपको यहाँ पे लिखना है। तो ईयर के लिए क्या लिखेंगे, वाई आर. और ध्यान रखिएगा जब भी आपको अल्फ़ाबेट वैल्यू लिख रहे हैं तो उसे हमेशा किस में लिखना है, डबल इन्वर्टेड कॉमा में लिखना है। तो डबल कॉमा स्टार्ट करते हैं, वाई आर. उसके बाद आपको किसमें से कन्वर्ट करना है, किसमें कन्वर्ट करना है, डे में। ठीक है, तो आप ईयर से किस किस वैल्यू में आप कन्वर्ट कर सकते हो, वहाँ पर आप बता रहा आपको कि आप ईयर से डे में कन्वर्ट कर सकते हैं, आवर में कन्वर्ट कर सकते हैं, मिनट में कन्वर्ट कर सकते हैं, सेकंड में। ये ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, इसके अलावा कोई और दूसरा ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। तो अभी मुझे चेक करना कि कितने दिन होते हैं एक ईयर में, तो डी डे के लिए क्या लिखेंगे, डी ए वाई। ठीक है, और फिर ब्रैकेट क्लोज कीजिए और एंटर प्रेस कीजिए। तो एक ईयर में कितने दिन होते हैं, three sixty five point two five. ठीक है, इतने दिन होते हैं। दूसरा ये मैंने डायरेक्टली आपको बताया फॉर्मूला कैसे यूज़ करना, और इस तरह भी आप एक फॉर्मेट तैयार कर लीजिए ताकि इजी रहेगा। इसमें आपको अगर कोई दूसरा, जैसे अभी आपको ईयर से डे में कन्वर्ट करना पड़ा, अगर आपको एक आवर से मिनट में कन्वर्ट करना पड़ रहा है कोई वैल्यू, या फिर दूसरा कोई कन्वर्ट से कन्वर्जन करना है, तो उसमें आपको फॉर्मूला एडिट करना पड़ेगा बार बार। तो अगर आप चाहते हैं कि बार बार आपको फॉर्मूला एडिट ना करना पड़े तो आप इस तरह एक फॉर्मेट तैयार कर सकते हैं कि नंबर के लिए ये सेल यूज़ होगा, और किस यूनिट से आपको कन्वर्ट करना उसके लिए ये सेल यूज़ होगा, और डे के लिए और कि सॉरी किस यूनिट में आपको कन्वर्ट करना उसके लिए ये सेल यूज़ होगा। तो और यहाँ पर वो फॉर्मूला आपको यूज़ करना है ताकि आपको जिसमें से कन्वर्ट करना है वो वैल्यू आप यहाँ पर लिखिए, और किसमें कन्वर्ट करना है वो यूनिट की वैल्यू आप यहाँ पर लिखिए, और उसका रिजल्ट आपको यहाँ पर शो करेगा। इसको कैसे यूज़ करते देख लीजिए। कन्वर्ट, वही यहाँ पर नंबर, अब आपको यहाँ पर डायरेक्टली नंबर नहीं लिखना है, आप इस सेल को सिलेक्ट कर लीजिए, इस सेल का एड्रेस पास कीजिए वाई एफ फाइव, ताकि इस सेल में जो भी वैल्यू लिखेंगे उसको ये कन्वर्ट करके आपको शो करेगा। ठीक है, फिर फ्रॉम किस यूनिट से करना है वो उस सेल के लिए हमने, उसके लिए हमने कौन सा सेल यूज़ करा है, ये वाला, तो इसका रेफरेंस पास कीजिए। फिर आपको किस यूनिट में करना है तो आपको इस सेल का एड्रेस पास करना है।
और एंटर। तो एक ईयर में कितने दिन है? Three sixty five point two five. अगर अब अगर मुझे दूसरा कन्वर्जन करना है तो अगर एक हवर में कितने मिनट होते हैं ये चेक करना है तो यहाँ पे लिखेंगे एच आर, हवर के लिए क्या लिखेंगे? एच आर। आप टेबल चेक कर सकते हैं, हवर के लिए एच आर और मिनट के लिए एम एन, ठीक है। तो बता रहा है एक मिनट में, सॉरी एक हवर में साठ मिनट होते हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए मेरे हिसाब से इजी रहेगा क्योंकि इसमें आपको बार बार फॉर्मूला एडिट नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। और ये डायनेमिक रहेगा, ठीक है। ये रहेगा स्टैटिक, यानी अगर आपको दूसरा कन्वर्जन करना है तो आपको बार बार फॉर्मूला एडिट करना पड़ेगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आया, वीडियो आपको पसंद आया होगा, ठीक है। अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही।